शमिता शट्टी पर ट्रोलर्स ने साधा निशाना कहा कि वो शिल्पा और राजकुंद्रा के पैसों पर जीती है शमिता ने ट्रोलर्स को सुनाई खरी खोटी क्या है पूरी खबर आएए जानते है राजकुंद्रा के गिरफतारी के बाद से अक्रिस शिल्पा शट्टी और उनकी बहन शमिता शट्टी काफी चर्चा में है पॉर्नोग्राफिक केस में राजकुंद्रा के साथ ही जहां शिल्पा शट्टी की भी जाच हो रही है वही सोशिल मीडिया पर शिल्पा से लेकर श्रमिता तक को खूब ट्रोल किया जा रहा है बतादे कि श्रमिता श्रटी ने फिल्म महबते से बॉलिवर्ड में डेब्यू किया था उन्होंने इसके बाद बैक टू बैक कई फिल्मे की लेकिन उनका कर्यर कभी सफलता का स्वाद नहीं चक पाया श्रिपा श्रटी से उनकी तुलना कई बार हुई है श्रमिता ने बिग बॉस में भी हिस्सा लिया लेकिन कोई खास फाइदा नहीं हुआ ऐसे में सोचल मीरिया पर ट्रोलर्स की फौज श्रमिता पर ये आरोप लगा रही है कि उनका खर्चा भी राजकुंदर और श्रिपा श्रटी ही उठाते है यही नहीं ट्रोलर्स ने श्रमिता को लेकर गई तरह की गलत बाते भी कही है इन सब पर श्वमिता शेटी ने अब चुपी तोड़ी है अब वंबे टाइम से बाचीत में श्वमिता ने ऐसी किसी भी बात से इंकार किया है उन्होंने कहा कि वो खुद अपना खरचा उठाती है श्वमिता शेटी ने कहा मैं ये बात साफ कर देना चाहती हूं कि मैं अपना खर्चा और ख्याल खुद रखती हूँ शमीता ने इंटर्व्यू में आगे कहा कि जब कभी कोई शिल्पा शिट्टी से उनकी तूलना करता है तो उन्हें बुरा नहीं लगता शमीता बताती है कि वो हमेशा से अपनी बड़ी बेहन की तरह बनना चाहती थी ये सोच कर आश्चर ये जरूर होता है ये लोग ये कैसे कहे देते हैं कि दो लोग जीवन में एक जैसी सफलता पाए विल्स वमवार को जब शिल्पा ने बयान जारी किया तब भी शमीता ने ये ही कहा कि वो हर अच्छे और बुरे वक्त में अपने बेहन के साथ है फिल्हाल शमीता के इस वयान पर आप हमें बताए अपनी राए पोस्ट करिए अपने कॉमेंट्स